हमारे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। धन्यवाद दोस्तों।
दोस्तों नमस्कार, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए वीडियो लाए हैं कि ये सैमसंग की टॉप लोड की washing machine है। इस washing machine में चलाने पे पानी नहीं आ रहा है, बिल्कुल पानी नहीं आ रहा है। तो आखिर इसकी समस्या क्या है? इसी समस्या का समाधान करने के लिए यह वीडियो मैं लाया हूँ। आप पूरी वीडियो हमारी ध्यान से देखना, आपको बिल्कुल समझ में आएगा। चलो इसके हम फ्रंट साइड चलते हैं, पीछे साइड चलते हैं। और इसका मैंने फ़िल्टर भी चेक कर लिया, फ़िल्टर बिल्कुल सही है। अब इस पर हमें जो inlet VALVE है ये ख़राब हो सकता है, इसको हमको चेक करना पड़ेगा। तो इसके पीछे साइड हमें दो यहाँ पे स्क्रू लगे होते हैं, उन दोनों स्क्रू को हमें इसको खोलना है और फिर चेक करना है। तो हम इन दोनों स्क्रू को खोलेंगे, क्योंकि ये जो ऊपर की कवर जब हटेगी, इसी के नीचे पूरा हमारा pressure switch, inlet valve, door lock switch, सब चीज़ यहीं पे लगा होता है। तो हम इसको आराम से खोलेंगे। तो अब हमारी video top load washing machine पे ज़्यादा होगी, क्योंकि front load washing machine में तो हम लगभग लगभग पूरी वीडियो बना चुके हैं। अब हम top load washing machine पे वीडियो बनाएंगे और आपको पूरी वीडियो हम दिखाएंगे। तो आप हमारे चैनल पे बने रहें। चलो इस कवर को हम ऊपर का फ्रंट कवर उठाते हैं ऊपर की तरफ, बस ऐसे हल्का से इसको निकाल लेना है, बहुत आसानी से निकलेगा, ज़्यादा इसमें कोई ज़बरदस्ती नहीं करनी पड़ेगी। हाँ, बस ये बाहर निकल गया। अब इसको हम रख देंगे। अब हमें इसका जो inlet VALVE है, इसी inlet VALVE को हमें चेक करना पड़ेगा। inlet VALVE को चेक करने का सबसे आसान तरीका मैं बताऊंगा आपको। अगर आपके पास मल्टीमीटर नहीं है, क्लैम्प मीटर नहीं है, तो आप कैसे चेक करें। मशीन को आपको ऑन करना है, इस कनेक्टर को निकालना है। निकालने से पहले ये चेक करना है जब मशीन ऑन हो कि ये देखना है कि मशीन को वर्किंग कंडीशन में डाल दें। ये आपको देखना पड़ेगा कि इस पर किस पर फेस आ रहा है, क्योंकि ये जो वाल देख रहे हो ना, इसी पे एक फेस है, एक न्यूट्रल है। तो इन दोनों पे हमें देखना पड़ेगा कि फेस किस पर आ रहा है। तो इस फेस को चेक कैसे करेंगे, हम मशीन को ऑन करेंगे, उसी कंडीशन पे जिस कंडीशन पे होना चाहिए उसी कंडीशन में इसको ऑन करना है और फिर हम यहाँ पे टेस्टर लगा के चेक करेंगे, क्योंकि मल्टीमीटर हर आदमी के पास नहीं रहता। हम इसको घर पे भी चेक कर सकते हैं, बिना टेक्नीशियन के भी चेक कर सकते हैं। बस थोड़ा सा आपके पास हुनर होना चाहिए। हुनर नहीं है तो हमारी वीडियो देखो तो आपको बिल्कुल हुनर आ जाएगा।
तो चलिए हम यहाँ पे फ़िल्टर तो बिल्कुल साफ़ सुथरा है, कोई यहाँ जाँच नहीं चलती हैं। अब हम सामने चलते हैं और मशीन को एक बार हम चालू कर देते हैं उसी कंडीशन में। समय कम लेना है मुझे, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलते हैं। मशीन को हम ऑन कर देते हैं, लेवल बिल्कुल पानी का कम कर देते हैं। अब ये मशीन देखो, लेवल पानी का बिल्कुल कम कर दे, एक पे ही कर देते हैं और स्टार्ट बटन दबा देते हैं। स्टार्ट बटन दबा दिया हूँ। अब हम फिर पीछे साइड चलते हैं और मशीन में जो inlet VALVE लगा है उस inlet VALVE की हम सप्लाई चेक करेंगे, क्योंकि अगर यहाँ से हम मशीन को ऑन किए हैं तो inlet VALVE पे तो फेस आना चाहिए, चाहे इस टर्मिनल पे चाहे उस टर्मिनल पे, किसी न किसी पे तो फेस आना चाहिए। तो हमें क्या करना पड़ेगा कि जैसे देखो फेस आ रहा है ना, हमें इस टर्मिनल को खोलना पड़ेगा, ऐसा तिरछा लगाना पड़ेगा। जो ये कनेक्टर है सोनो जो inlet VALVE पे लगा हुआ है, इसको हमको दोनों पॉइंट निकालना है। निकालने के बाद फिर चेक करना, तभी पता चल पाएगा कि यह कैसे। देखो अभी इस पर फेस आ रहा है, दिख रहा आसानी से। अब इसको हमको थोड़ा निकाल लेना पड़ेगा। निकालते हैं, ध्यान रहे कि इसमें सप्लाई है। अब जिस पर फेस आ रहा है टेस्टर पे, उस पर हम पॉइंट को लगाएंगे और इसको हम जो इस वाले पे है जहाँ पे न्यूट्रल आ रहा है उसको हम छोड़ देंगे। तो दोनों में किसी न किसी पे चलते कंडीशन पे तो फेस आना ही आना है, ये तो हंड्रेड बात है। तो अभी हमने जो चेक किया है, इस वाले पे चेक किया है, तो हम इसको चेक करते हैं। देखो इस पर हम फिर से लगा दिए हैं, तो इस वाले पे फेस नहीं आ रहा है, उस वाले फेस आ रहा है। तो इसको हम निकालेंगे और थोड़ा सा तिरछा कर देंगे। एक पॉइंट को हम अलग रखेंगे, एक पॉइंट को लगा रखेंगे, एक को अलग रखेंगे, तब पता चलेगा। अब चलिए हम एक को अलग कर दिए हैं, एक को लगा रखे हैं। अब इसी फेस वाले जिस तक फेस जल रहा है, देखो टेस्टर पे फेस ग्लोब हो रहा है। अब हमें दूसरे पॉइंट पे चेक करना पड़ेगा। इसकी लाइट हम बंद करते हैं, लाइट बंद कर दिया हूँ कैमरे का। अब देखिए यहाँ पे टेस्टर ग्लोब कर रहा है और दूसरे पे चेक करना, अगर दूसरे पे ग्लोब कर जाए तो ये समझ लेना आपका inlet VALVE बिल्कुल सही है कॉइल, यानी कि नहीं जल रहा है कि हंड्रेड परसेंट ये कॉइल ख़राब हो गई है। ना जलने के कारण यही है कि ये हंड्रेड परसेंट कॉइल ख़राब है, क्योंकि हमने इसका जो टर्मिनल देखो बाहर निकाल रखा हूँ, तो बाहर निकालने से क्या होगा, इसको न्यूट्रल नहीं मिलेगा, तो इसका जो रिटर्न करंट होगा दूसरे पॉइंट पे आएगा। देखो अभी उसी पे लगा रखा हूँ, एक पॉइंट लगा हुआ है, इस पर हमारा टेस्टर ग्लोब कर रहा है और दूसरे पे जब लगाता हूँ तो नहीं ग्लोब कर रहा है। आप समझ गए।
फिर इस पर हम लगाते हैं, देखो क्योंकि कैमरा की लाइट जल रही है तो कम दिख रहा है, तो इस पर हम फिर ग्लोब कर रहे हैं, आ रहा है। तो इस प्रकार से यह है पता चल रहा है कि ये हंड्रेड परसेंट हमारा inlet VALVE ख़राब है। अब इसको हमें चेंज करना पड़ेगा। तो हमारे पास एक पुराना inlet VALVE है, तो हम ज़्यादा क्या करते हैं कि इस inlet VALVE को रिपेयर भी कर लेते हैं, काम काम की चीज़ बना लेते हैं। तो हमारे पास एक पुराना inlet VALVE है, हम उसी को लगा के इस पे चलाएंगे। अभी जो एक जब हम फेस लगा रहे थे तो एक टर्मिनल पे पॉइंट नहीं आ रहा, तो इसको निकालना है, आसानी से ऊपर की साइड करना है और फिर ये आसानी से निकल जाता है। ज़्यादा आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा ऊपर करेंगे और ये आसानी से निकल जाता है। और हम इसको अभी निकालते हैं और आपको दिखाते हैं। कहीं कुछ भी नहीं करना है, बस इसको थोड़ा आपको ऊपर की साइड खींचना है और ये आसानी से निकल जाएगा। तो अभी हमारे पास जो सामान है हम इस साइड कर लेते हैं क्योंकि उधर जगह कम है। तो अगर ऐसे हिलाओगे तो बिल्कुल ऐसे लगेगा जैसे कहीं पे पकड़ा हुआ है। तो फ़िल्टर हम निकाल देते हैं, फ़िल्टर तो साफ़ ही है, साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो ऐसा लगता है जैसे कहीं पे बंधा हुआ, तो ये कहीं पे बंधा नहीं होता, बस इसको आपको ऊपर की साइड लेना है और अपनी तरफ खींच लेना है। सबसे अच्छा तरीका है। अ-, अगर ऐसे आप देखेंगे तो ऐसा लगता है जैसे कहीं पे कसा हुआ है, तो कहीं पे टाइट नहीं होता, कहीं से इसका सपोर्ट नहीं होता। बस इसको आपको ऊपर साइड ऐसे उठाना है और पीछे ले लेना है। अब ये निकल गया, देखो निकल के बाहर हो गया। इसमें देखो यही ख़राब है, ये जो ऊपर कॉइल देख रहे हो ना, यही कॉइल जब जल जाती है, फूक जाती है किसी कारण बस, तो, तो पानी नहीं जाता अंदर, वो रोक के रखता है। तो ये 220 वोल्ट की सप्लाई है, मतलब सिंगल फेज की इसमें सप्लाई आती है। 220 वोल्ट इसमें लिखा हुआ, 220 से 240 वोल्ट। तो ये एसी वाला है, इसमें इलेक्ट्रिक सप्लाई आती है, डीसी नहीं है। तो अब हमें इसको चेंज करेंगे। हमारे पास एक पुराना है जो सेम इसी तरह से है, तो हम उसी पुराने वाले को लगाएंगे क्योंकि वो सही था। तो चलो अब हम इसको लगाते हैं। इसको सबसे अच्छा लगाने का तरीका बहुत ही आसान है, बस आपको इसी के अंदर जो यहाँ पे लगा इसमें आपको अंदर इसके डालना है और फिर इसको बैठा देना है। और थोड़ा अंदर करके, हाँ खांचा है ना, इसी खांचे पे इसको बैठाना है इस तरह से, इस साइड से देखो ऐसे बैठ गया। अब हमें, मैं तो दूसरा लगा दिया हूँ, अब इसका हमें अभी ये चेक करना है कि क्या ये वाल जो हम लगा रहे हैं सही है कि नहीं है। इसको भी हम आपको चेक कराएंगे। चलो हम मशीन को फिर ऑन करते हैं।
अब हम जैसे उस पर चेक कर रहे थे, इसमें देख रहे थे कि एक पे टेस्टर ग्लोब हो रहा था, दूसरे पे नहीं ग्लोब हो रहा था। अगर ये वाल सही है तो दोनों पे टेस्टर ग्लोब होना चाहिए। तो हम चलो इसका एक कनेक्टर निकाल देते हैं, एक ही पॉइंट टर्मिनल पे लगाते हैं जिस पर फेस आ रहा था। अब देखिए इस पर हम लगाते हैं, देखो टेस्टर ग्लोब कर रहा है। अब हम दूसरे पे अगर लगाएंगे तो यहाँ भी ग्लोब कर रहा है। जब ये ख़राब था तो यहाँ पे ग्लोब नहीं कर रहा था और ये यहाँ पे देखो टेस्टर बता रहा है कि यहाँ सप्लाई आ रही है। अब हमें ये कंफर्म है, हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है कि हमारा ये inlet VALVE बिल्कुल सही हो गया है। देखो यहाँ पे भी टेस्टर ग्लोब कर रहा है और दूसरे पॉइंट पे जाते हैं तो ग्लोब कर रहा है। हंड्रेड परसेंट ये सही हो गई है आपकी washing machine. और इस प्रकार से इसको हम चलो लगा देते हैं। अब जो कवर खोले थे पीछे की कवर को हम लगा के इसको बिल्कुल रेडी कर देते हैं। तो दोस्तों जो इसको तार और थे हम बढ़िया से इसको सही कर देते हैं। कवर इसमें खांचे में फंसाओगे, थोड़ा पीछे की साइड इसको दबा के हल्का सा इसको प्रेस करोगे इस प्रकार से। देखो हाँ, लीड रूट थोड़ा ध्यान करके। अब जो दोनों वायर थे इन दोनों वायर को आपको टाइट कर लेना पड़ेगा। थोड़ा आराम से बैठाओ ये, हाँ थोड़ा खांचे बैठ जाएगा अपने आप। हाँ धक्का मारो थोड़ा थोड़ा सा प्रेशर से, तो ये हो गया। अब इस पे जो दो स्क्रू लगे थे दोनों स्क्रू को हमें टाइट कर देना पड़ेगा। बस आपकी मशीन एकदम रेडी है। अब आप चलाओ washing machine में हंड्रेड परसेंट पानी आएगा। अब जो इसकी प्रॉब्लम थी प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो चुकी है। तो दोस्तों हम आपके लिए ऐसी सी वीडियो लाते रहते हैं, तो आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कराएं और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा देखें। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें और कमेंट करें। तो दोस्तों आज की वीडियो बस इतनी ही। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। आप हमारे चैनल पे इसी तरह वीडियो देखते रहें।